इंडिया और श्रीलंका के बीच में तीसरा और आखिरी T20 मैच जो खेला जाएगा 30 जुलाई को शाम 7 बजे। और ऑलरेडी आपको पता होगा इस सीरीज को टीम इंडिया ने अपने नाम कर लिया है। और अगर आप इस मैच में देखोगे ना तो सूर्य कुमार यादव, यशस्वी जायसवाल, हार्दिक पांड्या, वनिंदु हसरंगा, अर्शदीप सिंह, मथीसा पथिराना, इन सभी खिलाड़ी को ना लगभग सभी लोग अपने टीम में लेकर के चलेगा। लेकिन इस मैच में ना दोनों टीम से 3 से 4 ऐसा ट्रंप खिलाड़ी है जिसको लोग अपने टीम में नहीं लेकर के चलेगा, यानी जिस पर लोग फोकस ही नहीं करेगा। लेकिन इस मैच में ना वही 3 से 4 ट्रंप खिलाड़ी है जो आपके टीम को मेगा लीग में रैंक 1 दिला करके आपको 1 करोड़ विनिंग कराएगा इस मैच में। वो सभी चीज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, यानी कि इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में स्मॉल लीग से लेकर मेगा ग्रैंड लीग का स्पेशल प्रिडिक्शन देने वाला हूं। और मैं आपको यह भी बताऊंगा कि इस मैच में दोनों टीम से कौन वो खिलाड़ी है जो आपको कैप्टेंसी और वाइस कैप्टेंसी का पारी खेल करके देगा। सबसे पहले करना क्या है, हमारे Telegram चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि वहीं पर मैं आपको हर एक मैच का टॉस के बाद और लाइनअप आने के बाद एकदम 100% फ्री में विनिंग टीम देता हूं। तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेना। और अगर बाई चांस लिंक से ओपन ना हो तो कैसे आपको ज्वाइन करना है अभी आपको पता चल जाएगा। ओरिजिनल और ऑफिशियल Telegram चैनल में ज्वाइन होने के लिए आपको सिंपली अपने Telegram में किसी भी फ्रेंड को या किसी भी मेंबर को ये वाला मैसेज आपको सेंड कर देना है। एट द रेट लगा करके जो चैनल का नाम है वही आपको लिखना है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। और मैं आपको बताता हूं आपको करना क्या है। वहां पर एट द रेट लिखना है, उसके बाद चैनल का नाम लिखना है, जैसे कि AKJON, उसी में सटा करके FANTASY, जैसे ही इतना लिख करके सेंड करोगे ना वो मैसेज क्लिकेबल बन जाएगा। और जैसे ही उस पर क्लिक करोगे ना डायरेक्ट हमारा Telegram चैनल ओपन होगा। नीचे में आपको ज्वाइन का बटन मिलेगा, ज्वाइन के बटन पर क्लिक करके आपको हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है। और एक बात हमेशा याद रखना, हमारे नाम से कभी भी किसी को भी टीम के लिए पैसा मत देना। अब यहां पर सिंपली सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में। अब अगर आप विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में देखोगे ना तो सबसे पहले आपको टीम इंडिया की तरफ से आपको ऋषभ पंत दिखेगा। अभी ऋषभ पंत ना आपको पता होगा पिछले मैच में ना नंबर 5 पर बैटिंग किया था, ऑलरेडी आपको पता होगा। और फर्स्ट मैच में 49 रन बनाया था, क्योंकि उस मैच में ना नंबर 3 पर बैटिंग किया था। अब देखो पिछले मैच में नंबर 5 पर बैटिंग किया था क्योंकि संजू सैमसन खेला था, इसीलिए इसका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे चला गया। और यहां पर याद रखना ये बैटिंग भी करेगा, विकेट कीपिंग भी करेगा, लेकिन इस मैच में ना ऋषभ पंत आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तभी बनेगा जब टीम इंडिया पहले बैटिंग करेगा, या फिर अगर टीम इंडिया पहले बैटिंग नहीं भी करेगा ना, लेकिन अगर ऋषभ पंत नंबर 3 पर बैटिंग किया ना तो दोनों इनिंग में इंपॉर्टेंट है। यानी कि अगर ऋषभ पंत इस मैच में नंबर 3 पर बैटिंग किया तो दोनों इनिंग में लेकर के चलना, लेकिन अगर नंबर 5 पर बैटिंग किया तो उस कंडीशन में ना तभी इंपॉर्टेंट बनेगा जब टीम इंडिया पहले बैटिंग करेगा। समझ में आ चुका है। उसके बाद आपको दिखेगा कुशाल मेंडिस, पता होगा आपको श्रीलंका की तरफ से ओपनिंग करेगा और दोनों मैच में ओपनिंग किया, एक मैच में 45 रन, पिछले मैच में 10 रन का पारी खेला था। बैटिंग प्लस विकेट कीपिंग दोनों से आपको परफॉर्म करके देगा, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है लेकर के चलना। उसके बाद आपको नीचे में दिखेगा कुशाल परेरा, जो पिछले मैच में तिरपन रन का पारी खेल करके आ रहा है, नंबर तीन पर बैटिंग करेगा, तो इस मैच में भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, डेफिनेटली इसको लेकर के चलना अपनी टीम में, क्योंकि नंबर तीन पर बैटिंग करेगा तो इंपॉर्टेंट तो बनेगा। उसके बाद आपको सिंपली नीचे में दिखेगा संजू सैमसन। अब देखो पिछले मैच में शुभमन गिल नहीं खेला था कुछ इंजरी के कारण, जिसके कारण संजू सैमसन खेला, लेकिन उतना कोई खास परफॉर्म नहीं किया, जीरो रन में आउट हो गया और ये ओपनिंग किया था। अगर इस मैच में संजू सैमसन खेल गया ना तो डेफिनेटली आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, एक बेहतरीन ट्रंप बनेगा, क्योंकि सभी लोग इसको इग्नोर करके चलेगा। तो विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में ना एक बेहतरीन ट्रंप ऑप्शन आपके लिए बनेगा संजू सैमसन, मेगा जीएल में इसको लेकर के चलना अगर ये खेला तो, चाहे इंडिया पहले बैटिंग करे या सेकेंड इनिंग में बैटिंग करे। समझ में आ चुका है। नीचे में आपको दिखेगा चंडीमाल, ये खेलेगा नहीं, अगर खेलता है तो मैं आपको टॉस के बाद Telegram में बता दूंगा। आगे सिंपली बात करते हैं बैटिंग वाले सेक्शन में। अगर बैटिंग वाले सेक्शन में देखोगे ना तो सबसे पहले आपको दिखेगा सूर्य कुमार यादव, जो इंडियन टीम का कैप्टन है। अब यहां पर देखो ये नंबर तीन पर बैटिंग पिछले मैच में किया था और डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनेगा, क्योंकि टी ट्वेंटी का नंबर वन बैट्समैन है और श्रीलंका के सामने इसका रिकॉर्ड काफी बेहतरीन दिखेगा। पहले मैच में अंठावन रन बनाया था, पिछले मैच में छब्बीस रन बनाया, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, इसको लेकर के चलना अपने टीम में। कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है नहीं बनाना है आगे मैं आपको बताऊंगा। नीचे में आपको दिखेगा जायसवाल साहब ओपनिंग करेगा और हमेशा ना गजब का परफॉर्म किया है दोनों मैच में। फर्स्ट मैच में 79 रन, सॉरी 40 रन, 40 रन का पारी खेला था और उसके बाद सेकंड मैच में 30 रन का और गजब का पारी खेल रहा है, हमेशा 200 से प्लस इसका स्ट्राइक रेट रहता है। तो डेफिनेटली इस मैच में भी इंपॉर्टेंट बनेगा, क्योंकि अगर ये गलती से 10 बॉल भी खेल लिया ना तो इजिली आपको ड्रीम टीम में आता हुआ दिखेगा। तो इंपॉर्टेंट है, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है नहीं बनाना है आगे मैं आपको बताऊंगा। नीचे में आपको दिखेगा पथुम निशानका, आसानी से आप देख सकते हो। अब देखो पथुम निशानका को लेना है नहीं लेना है पता होगा, ओपनिंग करेगा और फर्स्ट मैच में 79 रन का पारी खेला था, पिछले मैच में 32 रन बनाया है, यानी दोनों मैच में काफी सही परफॉर्म किया है। लेकिन मैं बोलूंगा अगर आपको ज्यादा रिस्क नहीं लेना है, अगर आप इस मैच में स्मॉल लीग का टीम बना रहे हो तो सिंपली निशानका को अपने टीम में लेकर के चलना। लेकिन अगर इस मैच में आपको थोड़ा सा रिस्क लेना है, मेगा जीएल का टीम बना रहे हो, तो आपको पता होगा मेगा जीएल आप तभी विन कर पाओगे जब आप अपने टीम से बड़े प्लेयर को ड्रॉप करोगे। तो मैं आपको बोलूंगा अगर आपको इस मैच में रिस्क लेना है ना तो पथुम निशानका को ड्रॉप कर देना, क्योंकि मेरा प्रिडिक्शन है कि इस मैच में ना पथुम निशानका फ्लॉप रहेगा और मैं अपने टीम से इसको ड्रॉप करके चलूंगा। लेकिन मैं आपको फिर से बता देता हूं, अगर आपको रिस्क नहीं लेना है, सेफ जाना है, तो इसको टीम में लेकर के चलना।
नीचे में आपको दिखेगा शुभमन गिल, खेलेगा तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनेगा, अगर खेलेगा तो पता होगा ओपनिंग करेगा, उस कंडीशन में संजू सैमसन नहीं खेलेगा तो संजू सैमसन की जगह पर गिल को लेकर के चलना। नीचे में आपको दिखेगा चरित असलंका, इसका सिलेक्शन देखो मात्र आठ परसेंट है अभी के हिसाब से, और जब तक टॉस होगा ना इसका सिलेक्शन परसेंटेज मैक्सिमम से मैक्सिमम पंद्रह परसेंट जाएगा। लेकिन इस मैच में ना एक बेहतरीन ट्रंप बनेगा। पिछले मैच में पता होगा चौदह रन का पारी खेला था, लेकिन उस मैच में उतना सही से परफॉर्म नहीं किया, लेकिन इस मैच में ना एक ट्रंप बनेगा, बैटिंग से आपको एक गजब का परफॉर्म करके देगा इस मैच में, यानी ड्रीम टीम में आता हुआ दिखेगा। तो असलंका पर फोकस नहीं करेगा सभी लोग, लेकिन आप इसको ले सकते हो, ट्रंप प्लेयर आपके लिए बनेगा। उसके बाद सिंपली नीचे में देख लो आसानी से, आगे आपको दिखेगा यहीं पर रिंकू सिंह दिखेगा, इसका बैटिंग ऑर्डर आपको काफी नीचे दिखेगा, नंबर सात पर बैटिंग कर रहा है तो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा नहीं, और ऑलरेडी टीम इंडिया का जो टॉप ऑर्डर है ना वो काफी ज्यादा मजबूत है, तो उस कंडीशन में रिंकू सिंह का बैटिंग आना पॉसिबल नहीं होता है। उसके बाद आपको दिखेगा अविष्का फर्नांडो खेलेगा नहीं, अगर खेलता है तो मैं आपको डेफिनेटली Telegram में अपडेट कर दूंगा। नीचे में आपको दिखेगा कामिंडू मेंडिस, आप आसानी से देख सकते हो पिछले मैच में छब्बीस रन का पारी खेला था, नंबर चार पर बैटिंग कर रहा है, तो अगर इसको लेना है ना तो मैं आपको बोलूंगा मेगा जीएल में ही ट्राई करके चलना, और अगर इसको ले रहे हो तो सिंपली पथुम निशांका को ड्रॉप कर देना, पथुम निशांका को ड्रॉप करके इसको ले सकते हो अपने मेगा जीएल के टीम में। अब सिंपली आगे बात करते हैं ऑलराउंडर वाले सेक्शन में। अब ऑलराउंडर वाले सेक्शन में सबसे पहले आपको दिखेगा टीम इंडिया की तरफ से आपको हार्दिक पांड्या, जो पिछले मैच में काफी सही परफॉर्म किया है बैटिंग से भी बॉलिंग से भी, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनेगा। ये नंबर चार पर बैटिंग कर रहा है, बैटिंग तो आ ही जाएगा, प्लस में तीन से चार ओवर का पूरा बॉलिंग भी करेगा, तो इंपॉर्टेंट पिक है, इसको लेकर के चलना। बात रहा कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है नहीं बनाना है, मैंने बोला ना आगे आपको पता चल जाएगा। उसके बाद सिंपली नीचे में दिखेगा आपको वनिंदु हसरंगा, ये भी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा, चार ओवर का पूरा बॉलिंग करेगा। और इस पिच पर अगर आप देखोगे ना तो दोनों मैच को अगर आप सही से देखोगे ना तो इसमें स्पिनर को सपोर्ट मिलता है, तो वनिंदु हसरंगा इस मैच में इंपॉर्टेंट बनेगा, इसको लेकर के चलना। बाकी बाद नीचे में आपको दिखेगा अक्षर पटेल, दोनों मैच में दो दो विकेट निकाला है, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। बैटिंग से उतना भरोसा मत करना क्योंकि बैटिंग ऑर्डर काफी नीचे है, नंबर आठ पर बैटिंग करता है, तो बैटिंग आएगा नहीं आएगा गारंटी नहीं है, लेकिन बॉलिंग से आपको डेफिनेटली एक दो विकेट आपको निकालता हुआ दिखेगा। नीचे में आपको दिखेगा दसुन सनाका, ना ही बैटिंग से ना ही बॉलिंग से किसी से भी कॉन्ट्रीब्यूट अभी नहीं कर रहा है। और ये ना अगर इस मैच में ना दसुन सनाका अगर फिफ्थ बॉलिंग ऑप्शन बनेगा यानी पांचवा बॉलिंग ऑप्शन बनेगा तभी इंपॉर्टेंट होगा, लेकिन अगर ये सिक्स्थ बॉलिंग ऑप्शन बनेगा तो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा, सिंपली ड्रॉप करके चलना। और मैं भी फिलहाल के लिए इसको ड्रॉप करके चलूंगा अपने टीम से। बाकी बात नीचे में आप देख सकते हो आपको सिंपली दिखेगा शिवम दुबे, खेलेगा नहीं, अगर खेलता है तो मैं आपको Telegram में अपडेट कर दूंगा। उसके बाद नीचे में देखिएगा रियान पराग बैटिंग कर लेता है, प्लस में दो से तीन ओवर का अभी बॉलिंग भी कर रहा है, और ये नंबर पांच या नंबर छह पर बैटिंग भी करेगा और बॉलिंग भी कर रहा है, और पिछले मैच में विकेट भी निकाला था, तो ट्रंप कार्ड आपके लिए बन सकता है। सिलेक्शन देखो मात्र उनतीस है और जब तक टॉस होगा इसका सिलेक्शन मैक्सिमम से मैक्सिमम पैंतीस परसेंट जाएगा। तो डेफिनेटली एक ट्रंप कार्ड आपके लिए बनेगा, क्योंकि बैटिंग आएगा तो बैटिंग भी कर लेगा और बॉलिंग कम से कम दो से तीन ओवर करेगा और विकेट भी इसको मिल रहा है इसी पिच पर और ये वाला भी मैच उसी पिच पर खेला जाएगा। समझ में आ चुका है। उसके बाद सिंपली आपको दिखेगा नीचे में वॉशिंगटन सुंदर, इसका खेलने का चांस उतना ज्यादा नहीं है, नीचे में आपको ये भी नहीं खेलेगा। बाकी बात यहाँ पर आपको दिखेगा आर मेंडिस उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा नहीं क्योंकि ये नंबर आठ पर बैटिंग करेगा, तो मैं सिंपली इसको ड्रॉप करके चलूंगा अपने टीम से। बाकी बात आगे सिंपली बात करते हैं बॉलिंग वाले सेक्शन में। यहाँ पर आपको दिखेगा अर्शदीप सिंह डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, डेथ ओवर में बॉलिंग भी करेगा और दोनों मैच में दो दो विकेट निकाला है तो इंपॉर्टेंट है, इसको लेकर के चलना। मथीसा पथिराना आप आसानी से देख सकते हो, फर्स्ट मैच में चार विकेट, पिछले मैच में एक विकेट और डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा। लेकिन इस मैच में अगर आपको रिस्क लेना है ना तो मैं सिंपली बोलूंगा मथीसा पथिराना को ड्रॉप करके चलना अपने टीम से, क्योंकि मेरा प्रिडिक्शन है कि अगर इस मैच में मथीसा पथिराना को विकेट मिलेगा ना तो मैक्सिमम से मैक्सिमम एक विकेट मिलेगा या फिर वो भी नहीं मिलेगा। तो रिस्क लेना है तभी इसको ड्रॉप करना, अगर सेफ जाना है, ज्यादा रिस्क नहीं लेना है तो टीम में इसको लेकर के चलना। आगे आपको दिखेगा महीश तीक्षणा, इंडिया के सामने इसका रिकॉर्ड उतना सही नहीं होता है, लेकिन सिलेक्शन काफी कम दिखेगा। अगर डिफरेंशियल पिक बनाना है तो डेफिनेटली आपके लिए एक मेगा जीएल का ट्रंप कार्ड बनता हुआ दिखेगा मथीसा पथिराना, सॉरी महीश तीक्षणा, इसको लेकर के चलना। नीचे में आपको दिखेगा मोहम्मद सिराज, दोनों मैच में ना उतना कंसिस्टेंट परफॉर्म नहीं किया है, यानी उतना सही से परफॉर्मेंस नहीं आया है, लेकिन पता होगा मोहम्मद सिराज ना श्रीलंका के सामने ही परफॉर्म करता है सही से, ऑलरेडी पता होगा, तो हो सकता है इस लास्ट मैच में ही तीन से चार विकेट निकाल ले। तो रिस्क लेना है तो डेफिनेटली आप सिराज को अपने टीम में लेकर के चलना, ठीक है ना, क्योंकि एक डिफरेंशियल ऑप्शन है। क्योंकि देखो अर्शदीप सिंह को सभी को लेकर के चलेगा, मथीसा पथिराना को सभी को ही लेकर के चलेगा, लेकिन मोहम्मद सिराज पर फोकस नहीं करेगा। तो आपके पास एक बड़ा अपॉर्चुनिटी है मेगा जीएल विनिंग करने का मोहम्मद सिराज के साथ अपने टीम में जाकर के। समझ में आ चुका है। नीचे में आपको दिखेगा रवि बिश्नोई, ये तो इंपॉर्टेंट बनेगा ही बनेगा, पिछले मैच में तीन विकेट निकाल करके आ रहा है इसी वेन्यू पर, तो इसको पता होगा यहां पर किस प्रकार से विकेट निकाला जाता है, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। नीचे में आप आसानी से देख सकते हो डिल्सन मधुशंका दिखेगा, खेलेगा तो मैं आपको Telegram में बता दूंगा क्योंकि पिछला मैच नहीं खेला था। उसके बाद खलील अहमद को इस मैच में मौका मिल सकता है क्योंकि ऑलरेडी टीम इंडिया ने सीरीज को अपने नाम कर लिया है, तो इसमें इंडिया जो इंडिया का जो प्लेइंग इलेवन होगा ना उसमें आपको बदलाव देखने को मिलेगा, तो जो भी होगा वो तो टॉस के बाद ही पता चलेगा, तो Telegram में मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बाकी बात यहाँ पर देखिएगा आपको ये फर्नांडो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा नहीं, मैं सिंपली ड्रॉप करके चलूंगा, ये तो खेलेगा नहीं, अनअवेलेबल है। नीचे में आपको दिखेगा वेलालगे, ये भी नहीं खेलेगा, हाईली चांस है। तो इस प्रकार से मैंने आपको क्लियर कट बता दिया है पूरा डिटेल में, विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में किसको लेना है, बैटिंग वाले सेक्शन में किसको लेना है, ऑलराउंडर वाले सेक्शन में किसको लेना है, बॉलिंग वाले सेक्शन में किसको लेना है। अब यहां पर सिंपली हम ये जानते हैं कि इस मैच में दोनों टीम से कौन कौन वो खिलाड़ी है जो कैप्टेंसी और वाइस कैप्टेंसी का पारी खेल करके देगा इस मैच में, उससे पहले मैं आपको टीम बना करके दिखाता हूं कि इस मैच में मैं अपने लिए किस प्रकार का टीम बनाऊंगा और उसी से मैं आपको बताऊंगा कि इस मैच में कैप्टेंसी और वाइस कैप्टेंसी का बेहतरीन कंटेंडर कौन बनेगा, कैप्टन और वाइस कैप्टन का बेहतरीन कंटेंडर। तो मैं सिंपली विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में मैंने आपको बताया था कुशाल मेंडिस को मैं लेकर के चलूंगा अपने टीम में। उसके बाद सिंपली यहां से कुशाल परेरा को लेकर के चलूंगा यानी ये दोनों मेरे टीम में रहेगा। अब यहां पर देखो ऋषभ पंत को मैं तभी लूंगा जब टीम इंडिया पहले बैटिंग करेगा, और अगर टीम इंडिया पहले बैटिंग नहीं किया लेकिन ऋषभ पंत नंबर तीन पर बैटिंग किया तो मैं डेफिनेटली इसको लेकर के चलूंगा। अभी के लिए मैं मान करके चल रहा हूं कि इस मैच में टीम इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो मैं ऋषभ पंत के साथ जा रहा हूं, लेकिन अगर पहले बैटिंग नहीं किया तो मैं सिंपली ऋषभ पंत को ड्रॉप करके संजू सैमसन को ले सकता हूं अपने टीम में। यानी संजू सैमसन एक बेहतरीन ऑप्शन है, हो सकता है मैं टॉस के बाद इसको ले लूं अपने टीम में। बैटिंग वाले सेक्शन में स्काई को लेकर के चलूंगा और जायसवाल को लेकर के चलूंगा, और जैसा मैंने बोला निशांका को मैं ड्रॉप करके चलूंगा अपने टीम से, क्योंकि मुझे लग रहा है कि इस मैच में ना ये फ्लॉप होगा, उतना ज्यादा रन नहीं बनाएगा, दस रन के अंदर ही आउट होगा। अगर आपको लेना है तो डेफिनेटली आप ले सकते हो अपने टीम में, और मैंने बोला है अगर आपको रिस्क लेना है तभी इसको ड्रॉप करना, लेकिन सेफ जाना है तो डेफिनेटली इसको लेकर के चलना। ये भी हो सकता है वन परसेंट चांस ये भी है कि फ्लॉप ना हो और पिछले मैच के जैसा इस मैच में भी परफॉर्म कर दे, ये भी हो सकता है ना, तो डेफिनेटली ले सकते हो अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो। बाकी बात नीचे में मैंने बोला असलंका इंपॉर्टेंट बनेगा, ट्रंप कार्ड बन सकता है। ऑलराउंडर वाले सेक्शन में हार्दिक पांड्या, वनिंदु हसरंगा और अक्षर पटेल, ये तीनों मेरे टीम में रहेगा, चाहे कोई भी पहले बैटिंग करे चाहे कोई भी पहले बॉलिंग करे। समझ में आ चुका है। दसुन सनाका उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा नहीं। बाकी बात बॉलिंग वाले सेक्शन में मैं अपने टीम में अर्शदीप सिंह को लेकर के चलूंगा, मथीसा पथिराना को लेकर के चलूंगा और यहां से रवि बिश्नोई को लेकर के चलूंगा, और ये तीन बॉलर मैं अपने टीम में लेकर के चलूंगा। सिराज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अब यहां पर देखो इसी में अगर मैं आपको बता दूं कैप्टन और वाइस कैप्टन का बेहतरीन ऑप्शन कौन बनेगा, तो सिंपली देखो हार्दिक पांड्या एक बेहतरीन कैप्टन का कंटेंडर बनेगा, क्योंकि नंबर चार पर बैटिंग करेगा, फुल ओवर बॉलिंग करेगा, तो इंपॉर्टेंट है, कैप्टन का कंटेंडर बनेगा सबसे बेहतरीन। उसके बाद वनिंदु हसरंगा चार ओवर पूरा बॉलिंग करेगा, बैटिंग भी करेगा, लेकिन हाँ यही है कि बैटिंग ऑर्डर इसका थोड़ा नीचे दिखेगा, नंबर सात पर बैटिंग करता है, लेकिन हाँ फिर भी इसको वाइस कैप्टन बना सकते हो। उसके बाद बैटिंग वाले सेक्शन में, बैटिंग वाले सेक्शन में आपके पास स्काई एक बेहतरीन ऑप्शन बनेगा कैप्टन और वाइस कैप्टन का, क्योंकि ऑलरेडी टीम इंडिया ने इस सीरीज को अपने नाम कर लिया है, तो स्काई पर उतना ज्यादा प्रेशर नहीं रहेगा, तो उस कंडीशन में आपके लिए अच्छा खासा ऑप्शन बनेगा कैप्टन और वाइस कैप्टन का। जायसवाल को भी बना सकते हो क्योंकि ये बंदा खुल करके खेलता है, और जब ये सही से खुल करके खेल करके टिक गया ना तो समझ लो शतक भी बना सकता है, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनेगा। एंड यही चार ना सबसे बेहतरीन मुझे लग रहा है इस मैच में कैप्टन और वाइस कैप्टन, एक सूर्य कुमार यादव, यशस्वी जायसवाल और ऑलराउंडर वाले सेक्शन में सिंपली पांड्या और वनिंदु हसरंगा। लेकिन अगर आपको रिस्क लेना है तो मैंने बोला ना सिराज को अपना कैप्टन कर देना, रिस्क लेना है, हाईली रिस्क लेना है तो सिराज को अपना कैप्टन कर देना, मोहम्मद सिराज को। तो ये था इस मैच का प्रिडिक्शन वीडियो। मुझे पता है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना मुझे मोटिवेट करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, Telegram channel को ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। कैसे ज्वाइन करना है ऑलरेडी मैंने आपको शुरुआत में बता दिया है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।